इस वीडियो में हम आपको लीव राशन अलाउंस यानी कि एलआरए, नॉर्मल राशन अलाउंस यानी कि एनआरए और स्पेशल राशन अलाउंस यानी कि एसआरए के बारे में बताएंगे। आइए देखते हैं कि एनआरए किस किस कंडीशन में मिलता है। एनआरए यानी कि नॉर्मल राशन अलाउंस, उसकी जो कंडीशंस हैं वो ये है, आपको ये जो एनआरए मिलेगा वो दो रेट से मिलता है। एक होता है आपका लोअर रेट जहाँ पे आपको लीव राशन अलाउंस मिलता है, और दूसरा होता है नॉर्मल रेट जहाँ पर नॉर्मल रेट आपको दिया जाता है नॉर्मल राशन अलाउंस में। जो लीव राशन अलाउंस होता है वो तब मिलता है जब आप छुट्टी पर होते हैं। A soldier on leave is not entitled to the issue of free ration, तो क्योंकि आपको फ्री राशन आपके लीव के पीरियड पे नहीं मिल रहा है, इसके लिए आपको वहां पर एलआरए दिया जाता है। और ये एलआरए जो है वो आपको मंथली बेसिस पे मिलता है और आपको इसके लिए कोई पार्ट टू ऑर्डर पब्लिश करने की जरूरत नहीं है। ये एवरी मंथ आपके एमपीएस में आपको क्रेडिट हो जाता है। दूसरा जो है नॉर्मल राशन अलाउंस एनआरए, ये आपको जिन कंडीशंस में मिलेगा वो होती है कि जहां पर गवर्नमेंट आपको राशन, फ्री राशन सप्लाई नहीं कर पाती है या उनके लिए इकोनॉमिकल नहीं होता है कि वो आपको फ्री राशन मुहैया कराएं, उस कंडीशन में आप एनआरए ले सकते हैं। दूसरा, अगर आप सिक लीव पर हैं तो आपको पहले तो 75 डेज, जो फर्स्ट 75 डेज है वहां आपको एलआरए मिलेगा, उसके बाद आप एनआरए ले सकेंगे। तीसरा एक कंडीशन जो इंपॉर्टेंट होती है वो ये है कि फ्री राशन तो आपको मिल रहा है, लेकिन आपका डिस्टेंस घर का और यूनिट, अ, राशन स्टैंड का या फिर एएससी शॉप का 3.2 किलोमीटर से ज़्यादा है, तो इस कंडीशन में आप एनआरए ले सकते हैं। एनआरए के अलावा एक और राशन अलाउंस है जो है special rate of ration allowance. यहाँ पे स्पेशल रेट जो दिए गए हैं उसकी जो कंडीशन है जब आपको एसआरए मिलेगा वो आर्मी सेक्शन नंबर 28/90, इसमें जो भी कंडीशंस दी गई हैं उस हिसाब से ही आप special rate of ration allowance ले सकते हैं। उनमें से कुछ कंडीशन यहाँ पर हमने आपको दिखाई है। एक है कि when employed on movement control duty पर, अगर आप कहीं पर मूवमेंट कंट्रोल ड्यूटी पर हैं जहां पर आपको रिफ्रेशमेंट रूम में ही आपको अपना मील लेना है, वहां आप एसआरए क्लेम कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कहीं टेम्परेरी ड्यूटी पर हैं, आउट स्टेशन पे हैं, किसी कैंप में हैं, अपनी टेम्परेरी ड्यूटी के दौरान, और वहां पर आपको गवर्नमेंट के द्वारा राशन नहीं प्रोवाइड किया जा रहा है या वो कैंप आपको फूड नहीं प्रोवाइड करा रही है, तो आप वहां पर एसआरए ले सकते हैं।
इसी तरह अगर कोरियर ड्यूटी पर है, सीक्रेट इक्विपमेंट ड्यूटी पर है तो एसआरए मिलता है। इसके अलावा जो टास्क फोर्स है वो डीआरडीओ से जो अटैच टास्क फोर्स है जो कि स्पेसिफिकली सैंक्शन की गई है जीओए के द्वारा, Government of INdia एमओडी के द्वारा, उनको भी एसआरए दिया जाता है। इसके अलावा जो पेशेंट ट्रेवल कर रहे हैं एंबुलेंस से या फिर किसी ऑर्डिनरी ट्रेन से जो फ्री राशन नहीं दे रही हैं, वहाँ पर भी एसआरए क्लेम कर सकते हैं। इसी तरह टीबी पेशेंट या फिर कोई ऐसी गंभीर बीमारी से पीड़ित पेशेंट होते हैं जो किसी मेडिकल बोर्ड के रिकमेंडेशन पर वो यात्रा कर रहे हैं या फिर उनको खाना देना प्रोवाइड नहीं करा जा रहा है फ्री राशन, तो वो एसआरए ले सकते हैं। इसके अलावा भी जो कंडीशन है वो 172 जो Pay एंड allowances का रेगुलेशन है उसमें दी गई है, उस हिसाब से आप एसआरए क्लेम कर सकते हैं। स्पेशल राशन अलाउंस कुछ और कंडीशंस में भी आपको मिलता है। When owing to sickness और अदर डिसेबिलिटी, यानी कि अगर किसी तरह की कोई बीमारी है या डिसेबिलिटी है जिसमें कि इंडिविजुअल अपना जो नॉर्मल राशन है उसको कंज्यूम नहीं कर पा रहा है और उसको स्पेशल डाइट प्लान दिया गया है, उसको स्पेशल डाइट लेने के लिए डॉक्टर द्वारा रिकमेंड किया गया है, इन दैट कंडीशन भी स्पेशल राशन अलाउंस मिल सकता है। उसके लिए एसआरए के जो भी रेट अप्लीकेबल होंगे उस वक्त वो आपको मिल सकते हैं। इसी तरह SRA will be admissible while attending NCC camp, यानी कि जब एनसीसी का कोई कैंप आप अटेंड कर रहे हैं with the sanction of commander NCC group headquarter, तो आप 30 दिन तक के लिए आपको एसआरए दिया जाएगा। और अगर डिप्टी डायरेक्टर एनसीसी स्टेट आपको सैंक्शन देते हैं तो बियॉन्ड 30 डेज भी एसआरए के लिए एलिजिबिलिटी हो जाती है। आइए देखते हैं कि रेट्स क्या है एलआरए, एनआरए और एसआरए के। देखिए, एलआरए जो मिलता है आपको, इनके जो रेट दिए गए हैं वन फोर ट्वेंटी वन से जो इफेक्टिव डेट है, इनकी रेट जो करंट रेट चल रहा है वो किस तरह से एलआरए के लिए है seven ninety nine rupees per month. NRA जो दिया जाता है वो है one twenty seven point eight nine per day. और इसी तरह एसआरए जो दिया जा रहा है वन फोर ट्वेंटी वन से उसका रेट है two fifty five point seven eight per day. देखिए यहाँ पे जो एनआरए है वो एसआरए ये दोनों आपको पर डे के हिसाब से मिलते हैं, लेकिन एनआरए एलआरए जो है वो आपको पर मंथ के हिसाब से दिया जाता है। एलआरए का जो कैलकुलेशन होता है वो देखिए हमने यहाँ पर आपको नीचे दिखाया है। LRA will be workout for 75 days per annum, तो एक साल में 75 दिन के लिए आपको एलआरए वर्कआउट होता है एनआरए के रेट पर। जो भी एनआरए का रेट रहेगा notified by Government of INdia, उस हिसाब से आपको राउंड ऑफ करके ये अमाउंट दिया जाता है। इसका फॉर्मूला है 75 डेज मल्टीप्लाई बाय एनआरए रेट। देखिए यहाँ पे 75 डेज लिया है और एनआरए का जो रेट है वन डे का 127.89 डिवाइडेड बाय 12 मंथ। इसका कैलकुलेशन करने के बाद इसका जो अमाउंट आता है वो 799.31 आता है, क्योंकि राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट रुपी में, इसलिए आपकी एमपीएस में ये 799 आपको पर मंथ दिया जाता है एलआरए।